Hey guys, welcome back to quick update. देखेंगे हम bitcoin का, क्योंकि bitcoin ने फाइनली यहाँ पर डेली और वीकली कैंडल क्लोजिंग जो है वो 50,500 डॉलर्स के ऊपर कर दी है। एंड इसके बारे में हमने प्रीवियसली बात करी थी कि इस वीकेंड तक या मंडे तक जब मॉर्निंग में वीकली कैंडल क्लोजिंग ओपन हो तो वहाँ पर 50,500 डॉलर्स के ऊपर क्लोजिंग जो होगी वो काफ़ी अच्छी होगी। और अगर वो होता है तो bitcoin की price यहाँ पर रुकेगी नहीं, मतलब एटलीस्ट 53,000 डॉलर्स से लेकर 54,000 डॉलर्स तक जा सकती है और फिर करेक्शन करके 50,500 डॉलर्स को टेस्ट कर सकती है। तो इसी के बारे में हमने प्रीवियस वीडियो के अंदर आपसे बात करी थी, तो एक बार देखते हैं उस वीडियो के अंदर हमने एग्जैक्टली क्या बोला था। अगर आप देखोगे यहाँ पर bitcoin की price को जो बुल्स ने पुश करना स्टार्ट किया, स्टार्टिंग में देखो पूरा जोश से यहाँ पर price को पुश किया, फिर थोड़ा करेक्शन आया, लेकिन उसके बाद जो भी जंप यहाँ पर आ रहे थे वो धीरे धीरे देखो आप स्लो डाउन हो गए। यहाँ पर सारे जो मूवमेंट थे, सारे पुश थे, वो आए तो, लेकिन इस लेवल के नहीं थे जिस लेवल का पुश हमको यहाँ पर देखने को मिला था। तो मोस्टली होता क्या है, price का जब जंप आए और फिर इस तरह का थोड़ा सा पैटर्न बनने लग जाता है जहाँ पर जो पुश होते हैं वो यहाँ पर स्लो जाते हैं, तो वो ओवरऑल शो करते हैं कि यहाँ पर बेयर्स जो है वो भी अभी करंटली यहाँ पर थक रहे हैं। एंड उसी अकॉर्डिंग अभी जो price मूवमेंट है यहाँ पर, जो एक बुलिश सिनेरियो के अकॉर्डिंग जो price मूवमेंट मैं देखना चाहता हूँ वो ये है कि अगर price जो है इस लेवल को थोड़ा ब्रेक करे, मे बी आज कल में या ओवरऑल यहाँ पर अपना वीकेंड के अंदर मंडे तक कुछ अच्छा मूवमेंट देखने को मिल जाए, वीकेंड धमाका हो जाए कुछ मे बी, तो वहाँ पर price जो है यहाँ पर एटलीस्ट 53,000 डॉलर से लेके 54,000 डॉलर्स का जो जोन है यहाँ तक आए। एंड फिर उसके बाद यहाँ पर आने के बाद हल्का हमको करेक्शन में भी देखने को मिल जाए, 50,500 डॉलर्स तक हमें, और, और यहाँ पर जो हमारा सपोर्ट है वो पॉसिबली 50,500 डॉलर्स के ऊपर बन जाए। तो जैसा आपने यहाँ पर देखा कि bitcoin की price के अंदर भी ये जो बुलिश मूवमेंट था वो हमको देखने को मिला कि यहाँ पर जो price थी डेली और वीकली कैंडल क्लोजिंग होने से पहले ही यहाँ पर 50,500 डॉलर्स जो है उसके ऊपर चली गई थी और वहां पर फिर हमको कैंडल क्लोजिंग देखने को मिली। और price भी अगर आप यहाँ पर देखोगे एग्जैक्टली 53,000 डॉलर्स का जो जोन है वहां पर गई और फिर वहां से क्या हुआ, रिजेक्शन, और फिर से price जो है 50,500 डॉलर्स को टेस्ट करने आई, जहां पर अभी हल्का सा जो बाउंस था अप्रॉक्सीमेटली 500-600 डॉलर का वो हमको यहाँ पर देखने को मिल गया। लेकिन अब अगर हम यहाँ पर बात करें कि क्या यहाँ पर जो price मूवमेंट है ये bitcoin के लिए बुलिश है, तो ये बहुत ज़्यादा बुलिश है। मतलब ये 50,500 डॉलर्स के ऊपर जो डेली वीकली कैंडल क्लोजिंग चाहिए थी हमको एक साथ ही इस वीक में देखने को मिल गई, वो बहुत अच्छी है। लेकिन एक वीक की कैंडल क्लोजिंग यहाँ पर हो गई, that is good. लेकिन अगर ये फॉलोइंग वीक के अंदर भी bitcoin की price जो है वीक के अंदर थोड़ा बहुत नीचे ऊपर चले तो इतना कुछ फर्क नहीं पड़ता, लेकिन वीकली कैंडल क्लोजिंग भी जो है आने वाले हफ्ते की अगर इसके ऊपर हो पाती है 50,500 डॉलर्स के ऊपर तो वो और ज़्यादा बुलिश चीज़ होगी। लेकिन यहाँ पर कुछ फैक्टर्स जो इंपॉर्टेंट है और जिनका आपको यहाँ पर ध्यान रखना है कि मार्केट के अंदर जब इतना पॉजिटिव मूवमेंट आता है और बहुत इंपॉर्टेंट लेवल्स ब्रेक होते हैं तो क्या होता है, मार्केट में सेंटिमेंट एकदम से बहुत बुलिश हो जाता है कि सबके सब सोचते हैं कि मार्केट अब बस एकदम से ऊपर की तरफ जाएगा, बहुत बड़ी बड़ी कैंडल्स हमको देखने को मिलेंगी। लेकिन मार्केट में ऐसा चलता नहीं है। अगर मार्केट में सबके सब बुलिश हैं और यहाँ पर लोगों ने ओवर लेवरेज पोजीशन ले रखी है यहाँ पर, तो उनको निकालने के लिए मार्केट में करेक्शन आना भी जरूरी है। तो मार्केट कैसे चलता है, price ऊपर गई करेक्शन, price ऊपर गई करेक्शन, तो वही चीज़ है। तो उसी के अकॉर्डिंग 50,500 डॉलर्स पे यहाँ पर price आई है। और एक जो पैटर्न है, मतलब मैं आपको बताऊंगा एज ए ट्रेडर अगर आप ट्रेड कर रहे हो हमेशा ये चीज़ ध्यान रखो, 100% बुलिश मत हो, 100% बेरिश मत हो, क्योंकि अगर आप ट्रेड कर रहे हो, आप शॉर्ट टाइम फ्रेम के अंदर ट्रेड करते हो तो वहाँ पर आपको दोनों पर्सपेक्टिव पता होना बहुत इंपॉर्टेंट है कि बेरिश सिनेरियो में क्या हो सकता है, बुलिश में क्या हो सकता है, कौन से इंपॉर्टेंट की लेवल्स हैं, अगर वो की लेवल्स पे आए तो कौन सा रेजिस्टेंस है जहाँ पर price जाके रुकेगी, कौन सा सपोर्ट है जहाँ पर price जाके रुकेगी। अगर आप उस पर्सपेक्टिव से चीज़ों को देखना चालू करोगे तो आपको हर एक price मूवमेंट के अंदर खुद आइडिया लगने लग जाएगा कि अब क्या हो सकता है, अब क्या जा सकता है, और वो आपकी एक्यूरेसी यहाँ पर बहुत बेटर बनाएगा, प्लस आपकी ट्रेड्स के अंदर भी वो बहुत चीज़ों को यहाँ पर इंप्रूव करेगा। तो उसी अकॉर्डिंग एक जो सिनेरियो जिसके बारे में मैं बात करूंगा कि ये बड़ा अच्छा था कि $53,000 से लेकर $54,000 पे आने के बाद price का जो करेक्शन हमको एग्जैक्ट उस जोन पे देखने को मिला, दिस इज क्वाइट पॉजिटिव। जो मैं कुछ फैक्टर्स देख रहा था उसके अकॉर्डिंग अच्छा ये मूव कर गया। $50,500 पे हम यहाँ पर आ भी गए हैं, लेकिन अभी we are still not out of the water. आज का पूरा मतलब दिन और कल का दिन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा देखने के लिए, बेयर्स यहाँ पर कितना पुश मारते हैं और बुल्स यहाँ पर कितने स्ट्रांग रहते हैं। लेकिन एक इंपॉर्टेंट चीज़ जो मैं यहाँ पर आपसे शेयर करना चाहूँगा, जो मैंने प्रीवियस वीडियो के अंदर भी शेयर करी थी, अगर आप यहाँ पर हमारा अपने ये पुराना वाला वीडियो देखा है तो इस वीडियो के अंदर मैंने ये पैटर्न शेयर किया था कि करंटली अगर आप देखोगे bitcoin की price जो मूव कर रही है वहां पर हो क्या रहा है, बुल्स स्टार्टिंग में तो काफ़ी स्ट्रांग यहाँ पर पुश करे, लेकिन अगर आप भाग रहे हो तो भागते भागते कहीं पर आप थकोगे। तो बुल्स ने स्टार्टिंग में तो एकदम price मूवमेंट अच्छा किया, बड़ी कैंडल्स बनी, लेकिन उसके बाद अगर आप देखोगे धीरे धीरे यहाँ पर price जो है अब वो स्लो डाउन आ रहा है। और उसी स्लो डाउन के अकॉर्डिंग मैं जो एरिया देख रहा था, माई एरिया वाज $53,000 से लेकर $54,000, जहां पर price अगर आप देखोगे वो लिमिट कर गई है। पॉसिबली और बुलिश चीज़ होनी थी और जो मैं चीज़ देख रहा था वो इनवैलिडेट करनी थी, तो price के अंदर हमको और फर्दर जंप देखने को मिले। अगर पाँच छः हज़ार की डॉलर की कैंडल बन जाए तो वो चीज़ इनवैलिडेट हो सकती है। और वो कौन सी चीज़ है, वो यहाँ पर ये है कि price ऊपर की तरफ मूव कर रही है, लेकिन अगर आप यहाँ पर देखोगे तो यहाँ पर एक बेरिश डाइवर्जेंस बन रही है। इसलिए यहाँ पर अगर इसको इनवैलिडेट करना है तो यहाँ पर एक काफ़ी बड़ी कैंडल का पुश हमको चाहिए, पॉसिबली जैसा पुश हमको यहाँ पर देखने को मिला था इसी तरह का, क्योंकि जब वो पुश हमको देखने को मिलेगा तभी यहाँ पर आरएसआई भी उसी लेवल से ऊपर की तरफ भाग पाएगा जहां पर ये पैटर्न थोड़ा सा इनवैलिडेट हो जाए, जहां पर ये पैटर्न तो ये बोल रहा है कि भाई करेक्शन थोड़ा सा यहाँ पर ड्यू है। और इस पैटर्न को अगर आप देखोगे, मैं इसके बारे में क्यों बात कर रहा हूं, क्योंकि ये जो सिमिलर पैटर्न है ना, अगर आपको देखना है कि यहाँ पर क्या चीज़ें हो सकती है तो मैं क्या करता हूँ, हमेशा प्रीवियस हिस्ट्री में जाता हूँ और देखता हूँ वहाँ पर सिमिलर पैटर्न बने थे क्या, वहाँ पर क्या पॉसिबिलिटी हुई थी और वो अभी जो करंट पैटर्न बन रहा है उससे क्लोजली कितना मैच कर रहे हैं। तो उसी अकॉर्डिंग हम यहाँ पर चलते हैं फरवरी और अप्रैल का टाइम, वो सुनहरा टाइम जब bitcoin यहाँ पर $65,000 तक पहुंच गया था। तो यहाँ पर भी क्या चीज़ हुई थी, bitcoin की price अगर आप देखोगे स्टार्टिंग में बहुत अच्छा बुल्स यहाँ पर पुश कर रहे थे, लेकिन उसके बाद धीरे धीरे price के अंदर हमको स्लो डाउन देखने को मिल गया। यहाँ पर एक पीक ये बनी, दूसरी ये बनी, तीसरी ये बनी, और यहाँ पर भी एग्जैक्टली अगर आप देखोगे तो यहाँ पर भी आरएसआई के अंदर हमको बेरिश डाइवर्जेंस बनता हुआ देखने को मिला था और उसके बाद price में हमको करेक्शन देखने को मिला। जैसे आप देख रहे हो यहाँ पर, यहाँ पर भी वन टू थ्री पीक्स यहाँ पर बन चुकी है। तो उसी अकॉर्डिंग अगर मैं यहाँ पर देखूंगा, इधर भी एक पीक यहाँ पर बन गई, दूसरी यहाँ पर बन गई, पॉसिबली इसको आप थर्ड पीक यहाँ पर बोल सकते हो। तो उसी अकॉर्डिंग यहाँ पर अगर देखा जाए, अगर ये चीज़ प्ले आउट होती है एग्जैक्टली वैसे, पहली चीज़ तो ये है कि अगर वैसे एग्जैक्टली प्ले आउट नहीं होना है तो जो मैं चीज़ देखना चाहता हूँ वो ये है कि पॉसिबली थोड़ा बहुत price में करेक्शन आता है, it is still fine, fifty thousand five hundred हल्का सा नीचे भी चलेगा, लेकिन ओवरऑल लेकिन price यहाँ पर होल्ड करे और फिर अच्छा हमको बाउंस देखने को मिले। जैसा मैं बता रहा हूँ कि मतलब approximately five six thousand dollars का जंप अच्छा होना चाहिए, fifty six fifty seven thousand dollars एकदम से price पहुंच जाए, रात को सोए सुबह उठे fifty six fifty seven thousand dollars price पहुंची हुई है, तो वो चीज़ यहाँ पर इनवैलिडेट हो सकती है। लेकिन अगर वैसा नहीं हुआ तो यहाँ पर जो लेवल्स आपको देखने, पहला फिफ्टी थाउजेंड फाइव हंड्रेड डॉलर्स है जो करंटली यहाँ पर टेस्ट हो रहा है, उसके बारे में भी और बात करेंगे हम। अगर ये ब्रेक होता है तो यहाँ पर फिर दूसरा बन जाता है फोर्टी नाइन थाउजेंड डॉलर्स, जहाँ पर ट्वेंटी डेली मूविंग एवरेज है, और अगर वो भी ब्रेक हो गया तो उसके बाद हमारे खली सर बैठे हुए हैं जिन्होंने एक बार यहाँ पर price काफ़ी पास आई थी, उन्होंने फूक मारी और price आप देख सकते हो कहाँ उड़ गई थी। तो खली सर बैठे हैं यहाँ पर, लेट्स होप खली सर इस बार भी साथ दे, तो वो यहाँ पर बन जाते हैं जो यहाँ पर फोर्टी सिक्स थाउजेंड डॉलर्स है। तो ये अभी तीन लेवल है जिनको मैं क्लोजली देख रहा हूँ। अगर ये एरियाज ब्रेक होते हैं, जैसे अगर यहाँ पर आए बाउंस नहीं हो कोई बात नहीं, लेकिन यहाँ पर आके बाउंस हो जाना चाहिए। अगर ये ब्रेक हुआ तो फिर उसके बाद भी मतलब इतना कुछ नेगेटिव नहीं है, मतलब फोर्टी थाउजेंड फाइव हंड्रेड डॉलर्स तक इट इज स्टिल फाइन. लेकिन ये थोड़ा सा एक एरिया है जहां पर हमको कुछ पर्सपेक्टिव के अकॉर्डिंग मेरी जो कुछ कैलकुलेशंस है मुझे चेंज करनी पड़ेंगी एंड आपसे फिर मैं शेयर करूंगा जब वो टाइम आता है। तो जब टाइम आएगा तब उस बारे में बात करेंगे। लेकिन ये तीन लेवल्स हैं जो आप देख सकते हो। तो ओवरऑल अगर यहाँ पर करेक्शन आता भी है, price होल्ड नहीं करती है, यहाँ से बाउंस नहीं करती है, इधर से भी नहीं करे, तो यहाँ पर हमारे लिए जो एरिया इंपॉर्टेंट हो जाता है वो फोर्टी सिक्स थाउजेंड डॉलर्स के अराउंड जाता है, जहाँ पर टू हंड्रेड डेली मूविंग एवरेज है। वैसे इससे पहले which I possibly feel forty nine thousand dollars का जो एरिया है ना, ये भी बहुत स्ट्रॉन्ग एरिया है, मतलब फिफ्टी थाउजेंड फाइव हंड्रेड ठीक है, इट इज स्टिल फाइन, लेकिन ये फोर्टी नाइन थाउजेंड डॉलर्स का भी एरिया जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो ये आप तीन एरियाज हैं जिनको करंटली आप मॉनिटर कर सकते हो। You can get an idea कि देखो फिफ्टी थाउजेंड फाइव हंड्रेड डॉलर्स जो है इसने अगर थोड़ा सा नीचे भी आ जाए इट इज स्टिल फाइन, लेकिन ये 49 का जो है ना ये ब्रेक नहीं होना चाहिए। यहाँ बहुत अच्छा आप सपोर्ट बन गया है, ये ब्रेक हो रहा है तो थोड़ा कंसर्निंग हो जाएगा कि भाई अब खली सर टेस्ट हो सकते हैं, नहीं तो पॉसिबली पुल अप हो जाना चाहिए। तो ये तीन लेवल्स देख लेना, ठीक है, इन चीज़ों का आप ध्यान रखना। और जो मैंने चीज़ बोली है मार्केट में देखो हमेशा ये रहता है, price ऊपर जाएगी, करेक्शन आना जरूरी है, and it is always healthy for the price. तो अगर वो करेक्शन आते भी हैं तो इट इज स्टिल फाइन, बस जो इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं वो यहाँ पर ब्रेक नहीं है जिसको हम यहाँ पर कवर करते रहेंगे। बाकी थोड़ा शॉर्ट टर्म के अंदर बात करें कि अभी price मूवमेंट के साथ क्या हो रहा है, तो अभी करंटली अगर आप देखोगे यहाँ पर फिफ्टी थाउजेंड फाइव हंड्रेड डॉलर्स का जो एरिया है एक बार टेस्ट हो चुका है, price में थोड़ा सा जंप आया। यहाँ पर दो माइनर जो रेजिस्टेंस जोन है वो मैंने यहाँ पर बना रखे हैं। तो पॉसिबली अभी अगर बेयर्स के परस्पेक्टिव से एक चीज देखें तो वो पॉसिबली यहाँ पर ये होगी कि price जो है ये फिफ्टी वन थाउजेंड टू हंड्रेड डॉलर्स के ऊपर नहीं जाओ, पॉसिबली इसी एरिया पे price रहे, और अगर यहाँ पर बार बार हम लटके रहेंगे तो फिर नीचे की तरफ ब्रेकडाउन होने के चांसेस हो जाते हैं। जहां पर हम फोर्टी नाइन थाउजेंड डॉलर्स का एरिया की बात कर रहे थे वो पॉसिबली टेस्ट हो जाएगा, उससे पहले कुछ माइनर सपोर्ट जोन भी जो यहाँ पर टेस्ट होंगे तो वो है। लेकिन अगर बुलिश सिनेरियो में बात करें कि फिफ्टी थाउजेंड फाइव हंड्रेड डॉलर से यहीं से भागना है ऊपर, तो क्या होना चाहिए price में? यहाँ पर पॉसिबली अभी जो रीटेस्ट हो रहा है उस पर price आने वाले घंटों के अंदर इसके ऊपर ब्रेकआउट करे, यहाँ पर सपोर्ट बनाए, फिर हम नेक्स्ट यहाँ पर मूव करें 52,000 डॉलर्स के लेवल पे, यहाँ पर जाके थोड़ा सा रिजेक्शन आया, ज़्यादा रिट्रेसमेंट नहीं आया, एंड फिर उसको ब्रेक करके इसके ऊपर सपोर्ट बनाया और फिर यहाँ पर price जो है 53,000 डॉलर से लेके 54,000 डॉलर्स का जो एरिया है उसको फिर से रिटेस्ट करने की कोशिश करें। लेकिन वहाँ पर अगर आते हैं तो फिर से रिट्रेसमेंट थोड़ा हल्का आना चाहिए, जो यहाँ पर फिर bitcoin की price को 52,800 या 900 डॉलर्स तक जो है वहाँ तक लेके जा सकता है। So this is possibly something that I am looking at for from bulls perspective, किस तरह का कुछ price मूवमेंट, लेकिन देखना पड़ेगा जैसे price मूवमेंट होता है मैं आपको अपडेटेड रखूंगा, और अगर आपको अपडेटेड रहना है तो हमारी जो Telegram वाली हवेली है यहाँ पर आप आ जाओ, crypto इंडिया हवेली, इसका जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एंड मेक श्योर अगर आपने Telegram की हमारी हवेली ज्वाइन कर रखी है तो वहाँ पर उसके अंदर आपको ऐसा ब्लू टिक दिख रहा है, अगर ब्लू टिक नहीं दिख रहा है तो चेक कर लेना, आप किसी scammer के चैनल पे भी यहाँ पर हो सकते हो। तो जो जिन लोगों ने भी ज्वाइन कर रखा है या वेरीफाई कर लेना सही वाले में हो कि नहीं हो, तो ये ब्लू टिक जरूर वहाँ पर आप देख लेना। तो ये ओवरऑल है अभी price मूवमेंट देख रहे हैं करंटली यहाँ पर bitcoin की price जो है इस लेवल को टेस्ट भी करिए। अब लेट्स सी क्या हम इसको ब्रेक करके ऊपर की तरफ जा पाते हैं कि नहीं जा पाते हैं, क्योंकि अगर वो नहीं हुआ तो यहाँ पर जो लोअर सपोर्ट जोन्स है उसका तो अब आपको आइडिया यहाँ पर मिल गया। बाकी ओवरऑल bitcoin का जो ये मूवमेंट है 50,500 डॉलर्स के ऊपर, इट इज क्वाइट पॉजिटिव, मतलब मेरे अकॉर्डिंग ये काफ़ी अच्छा पॉजिटिव मूवमेंट है, लेकिन करेक्शन इज ड्यू, तो वो करेक्शन आएगा सूनर और लेटर कभी ना कभी आएगा। एंड वो आने से पहले यहाँ पर जो सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल है आपको खुद इंडिकेट कर देंगे कि कहाँ पर आ सकता है और किस लेवल का आ सकता है। बस ये है कि चीज़ों को यहाँ पर फॉलो करते रहो और देखते रहो कौन से एरिया पे यहाँ पर बुल्स जो हैं वो वीक हो रहे हैं और बेयर्स जो हैं यहाँ पर हैवी हो रहे हैं। बाकी यहाँ पर ऑल्ट कॉइन्स की बात करें तो उसके अकॉर्डिंग आई फील यहाँ पर bitcoin की जो डोमिनेंस है अभी आने वाले दिनों में थोड़ी सी हमको वॉन्की देखने को मिल सकती है, ऊपर नीचे थोड़ा इस लेवल पे चले। लेकिन जो मैं एक मेन एरिया देख रहा हूँ वो यहाँ पर 40 का एरिया है, जो अगर यहाँ पर डोमिनेंस वाइज नीचे ब्रेक हो जाता है तो हमको बहुत मैसिव ऑल्ट के अंदर राइज देखने को मिलेंगे, क्योंकि ये जो पूरी सिचुएशन है इस लेवल के नीचे सिर्फ एक बार ही bitcoin डोमिनेंस यहाँ पर पहले आई है और वो 2017 के बुल रन के बाद यहाँ पर आई थी अर्ली 2018 के अंदर, जहाँ पर बहुत मैसिव जो price राइज थी ऑल्ट्स के अंदर हमको देखने को मिली। तो अब तो मार्केट भी बहुत बड़ा हो गया है, बहुत लोग मार्केट में आ गए हैं, बहुत तरह तरह के प्रोजेक्ट्स मार्केट में आ गए हैं, तो यहाँ पर अगर ये लेवल ब्रेक होता है तो बहुत अलग तरीके के जो गेन्स हैं वो हमको देखने को मिलेंगे। तो this is something which I am closely watching, लेकिन ये ब्रेक होने से पहले थोड़ा बहुत वॉन्की डोमिनेंस जो मूवमेंट है वो यहाँ पर हमको देखने को मिल सकता है। तो this is also something which I am watching, और ये एरिया जो है मैं भी इस पर काफ़ी ध्यान रखना, आप लोग भी ध्यान रखना, क्योंकि अगर ये ब्रेक होता है इसके नीचे डेली वीकली कैंडल क्लोजिंग तो अलग ही लेवल की चीज़ होगी, तो वो क्लोजली हम फॉलो करेंगे और मैं आपको अपडेटेड रखूंगा और भी आपसे मैं शेयर करता रहूंगा। बाकी bitcoin का ध्यान रखो, अभी जो आपको मैंने इंपॉर्टेंट लेवल्स बताए हैं उसके अकॉर्डिंग देखना, अगर यहाँ पर जो price मूवमेंट है वहाँ पर सपोर्ट ब्रेक होते हैं, थोड़े से करेक्शन हमको आजकल में देखने को मिलते हैं, तो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर जो ऑल्ट्स हैं उनकी भी एंट्री पॉइंट्स आप देख सकते हो, जिसके बारे में ऑलरेडी हमने वीडियो बना रखे हैं प्रीवियसली। यहाँ पर कुछ ऑल्ट्स जो हैं वो तो ऑलरेडी यहाँ पर हमारे बाइंग एरिया को टच करके रिटर्न भी अच्छा दे चुके हैं, लेकिन कुछ जिनके अभी तक हिट नहीं हुए, तो उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पर देख लेना। लेकिन अपना स्टॉप लॉस रिस्क मैनेजमेंट कर लेना, क्योंकि ट्रेड्स यहाँ पर अगर दिन खराब हो तो गलत चली जाती है, जैसे मेरी भी चली जाती है, तो पहले से ही उस चीज़ की सेफ्टी बेल्ट लगानी जरूरी है। गाड़ी ऐसे चलाओगे बिना सेफ्टी बेल्ट के कि अपन तो थग लाइफ है, तो रेक्ट होने के चांसेस हमेशा यहाँ पर रहते हैं।
तो गाइज आज के वीडियो में ओवरऑल यही update. बाकी आपके क्या व्यू पॉइंट्स हैं यहाँ पर bitcoin को लेके, आप बुलिश हो, आप बेयरिश हो, आपका टीए यहाँ पर क्या बोलता है, क्या यहाँ पर अभी हमको नया ऑल टाइम हाई बहुत जल्दी यहाँ पर देखने को मिलेगा या आपको लगता है कि कोई मैसिव करेक्शन आने वाला है, आप कमेंट्स में डाल के जरूर बताना। बाकी यहाँ पर आपके कौन से फेवरेट ऑल्ट कॉइन्स हैं जिनको आप देख रहे हो, जिनके यहाँ पर इवेंट्स आने वाले हैं, उनके बारे में भी कमेंट्स में बताना, क्योंकि मैं डेफिनेटली बाद में चेक करूंगा, पॉसिबली आने वाले वीडियोज में उसके बारे में हम यहाँ पर कुछ बात करेंगे। तो आज की वीडियो में गाइस इतना ही। वीडियो को लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि वही एक चीज़ है जो हमको हमेशा मोटिवेटेड रखती है। बाकी रेगुलर update चाहिए मार्केट के बारे में, btc के बारे में, तो अपनी हवेली है, आओ हमारी हवेली में, फ्री में हम सब कुछ सिखाते हैं आपको, बहुत सारी चीज़ें जानने को मिलेंगी, मार्केट में भी आप लोगों से अहेड रहोगे because you know all the important levels. तो आज की वीडियो में गाइस इतना ही, बाकी मिलते हैं हम अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care, bye bye.